हालैंड नूनेस की तरह मिस कर रहा है, नूनेस हालैंड की तरह गोल स्कोर कर रहा है, Real Madrid Liverpool की तरह खेल रही है, Liverpool Real Madrid की तरह खेल रही है, आर्सेनल सिटी की तरह खेल रही है, सिटी स्पर्स की तरह खेल रही है। भाई ये अपने अपने गेम क्यों नहीं खेल रहे हैं सबके सब? मतलब newcastle united यहाँ पर नॉर्विच की तरह खेल रही है। भाई अपना अपना गेम खेलो ना। Hey guys, Divyansh, welcome back to another episode of Football Daily। और यहाँ पर हमने एक नहीं बल्कि पांच मैचेस की बात करने वाले हैं। भाई इस कदर से कल premier league की टेबल में जो हलचल मची है ना, डेफिनेटली भाई एक वर्थ अ वॉच था भाई, क्योंकि मैं शाम को छह बजे से रात के साढ़े तीन बजे तक मैं नर्ड की तरह टीवी के सामने बैठा हुआ था। वाह क्या फुटबॉल फैन की लाइफ। और ये मेरा हाल नहीं है, तुम में से पता नहीं नाइन्टी परसेंट लोगों का सेम हाल होगा। क्या करें यार, कुछ कह भी तो नहीं सकते। लेकिन आज के एपिसोड में जो सबसे पहले हम लोग premier league के किस्से की बात करेंगे और फिर बात करेंगे कैसे यहाँ पर Liverpool चैंपियन लीग में Real Madrid को तवे पे गर्म करके उछालेगी, क्योंकि जीत गए हैं लेकिन चौड़ नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले अगर हम यहाँ पर आर्सेनल की बात करें तो भाई यस, ये विक्ट्री चैंपियंस विक्ट्री कहते हैं। भाई यहाँ पर बहुत बात कर सकते हो आप कि कैसे टैक्टिक्स गलत गई थी, कैसे यहाँ पर बेकार गेम खेला गया, लेकिन at the end of the day जब आप पीछे मुड़ कर देखोगे तो हमेशा याद रहेगा कि भाई ये जो विक्ट्री थी ये चैंपियंस विक्ट्री थी। भाई इस तरीके की जो तीन पॉइंट्स निकालने होते हैं ना, वो सबसे ज्यादा क्रूशियल होते हैं और कह सकते हो कि पिविटल था। क्योंकि मैं हमेशा से मान के चल रहा हूँ कि आर्सेनल को लेकर मैं कॉन्फिडेंट हूँ कि they can wrap this Premier League title, लेकिन उसके लिए अपनी लीड को मेंटेन करना पड़ेगा। यस देखो, अब इसका प्राइम एग्जांपल समझो। देखो अपन की टीम है Real Madrid premier league में यूनाइटेड, तो अपन अगर बार्सिलोना को अभी आठ या पांच पॉइंट का गैप है, बार्सिलोना इस चीज को बॉटल करती है और Real Madrid बार्सिलोना वापस से साथ में आता है। मैं फिर भी कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंट नहीं हूंगा कि Real Madrid will wrap up the like La Liga title, क्योंकि मेरे को पता है कि बार्सिलोना का गेम काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट और वेल प्रूवन है। वहीं अपन लोग चल रहे हैं, अपन लोग चौड़ में चलते हैं। लेकिन अगर मैं आर्सेनल और Manchester City की बात करूंगा, मेरे को फिर भी नहीं लगेगा अगर ये दोनों पॉइंट्स टेबल में इक्वल पे होंगे कि आर्सेनल यहां पर आउट क्लास कर सकती है Manchester City को, एटलीस्ट इस सीजन तो नहीं। पहला सीजन ही तो है, पिछले सीजन कौन सा वो यहाँ पर टाइटल चार्ज में चढ़े हुए थे। This is the first season जहां पर वो टाइटल चार्ज में चढ़े हुए भी हैं और एक्चुअली में टाइटल के लिए यहाँ पर कैंडिडेट भी हैं, वो भी प्राइम। लोगन पॉल का कोई प्रमोशन नहीं हो रहा। लेकिन इसी के साथ अगर मैं यहाँ पर कुछ की पॉइंट्स की बात करूं इस मैच को लेकर, देखो सबसे पहले तो थॉमस पार्टे के बिना यहाँ पर आर्सेनल मिडफील्ड खाली रहती है। भाई तुम खुद सोचो यार, जिस अगर स्पर्स की बात करें, सिटी की बात करें, खैर चलो सिटी ने तो तोड़ा था, लेकिन स्पर्स की बात करें, मेजोरिटी ऑफ द गेम में यूनाइटेड की बात करें, यहाँ पर Chelsea की बात करें, सारी की सारी अगर हम इलीट टीम्स की बात करें या फिर Liverpool की बात करें, इनमें, इनमें से किसी ने भी यहाँ पर आर्सेनल की मिडफील्ड को इस तरीके से एक्सप्लॉइट नहीं करा था जिस तरीके से एमरी ने करा है। और इसका सबसे बड़ा रीजन है कि थॉमस पार्टे की एब्सेंस। भाई उस बंदे का ना खेलना आर्सेनल के लिए नाइटमेयर से कम नहीं है।
देखो तुम कहोगे जॉर्गिनियो का, देखो यार जॉर्गिनियो अपने लेवल का प्लेयर है, जॉर्गिनियो एक अपनी प्रोफाइल का प्लेयर है। अब तुम जॉर्गिनियो से अगर ये एक्सपेक्ट करने लग जाओगे वो थॉमस पार्टे वाला काम कर देगा तो वो नहीं हो पाएगा, that is not possible. And at the same time ये तो सबको पता है कि जॉर्गिनियो कवर देने में और डिफेंसिव कवर और डिफेंसिव ट्रांजिशन को डिफेंड करने में काफी ज्यादा पीछे ही रहता है। लेकिन इसी के साथ मेरे को एक पॉइंट और लगता है कि यार जो राइट हैंड साइड है ना भाई, बुकायो साका की मैं बात करूं और इधर से बेन वाइट की बात करूं, सेकंड हाफ में बेन वाइट को पता नहीं क्या हो गया था, लेकिन मेरे को ऐसा लगता है कि ये बुकायो साका बेन वाइट की पार्टनरशिप कहीं देखी देखी सी लग रही है। ऐसा लगता है जैसे एसी मिलान में थियो हर्नांडेज राफेल लियाओ या फिर Real Madrid में विनीसियस और अलाबा। बट स्टिल मेरा यहाँ पर पॉइंट ये है कि आर्सेनल बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है राइट फ्लैंक पे। भाई लेफ्ट क्या, देखो एक होता है आप एफर्ट मार रहे हो, वो मारती है आर्सेनल, ये मैं देखता हूँ, लेकिन स्टिल उससे काम बनता नहीं है। जिनचेंको का गोल आया, लेकिन जिनचेंको और ट्रोसार्ड लग नहीं रहा है कि एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, ऐसे में कुछ ना कुछ हलचल तो करनी पड़ेगी। आप मार्टिनेली जिनचेंको को खिलाओ या फिर आप टियर्नी या फिर आप, आ, ट्रोसार्ड को खिलाओ, बट यहाँ पर आपको और पार्टिसिपेशन रखना पड़ेगा। लेकिन नंदलेस भाई ये टीम, ये एक जो विक्ट्री थी ये इस टीम के लिए इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि तुम सोचो ये इनएक्सपीरियंस प्लेयर हैं, ये अगर इंजरी टाइम्स में ऐसे तीन पॉइंट्स निकालने लग गए, वो भी away from home, that's a big big statement. लेकिन जब बात करते हैं यहाँ पर Manchester city की, तो सिटी की तो सिटी बज गई। देखो सबसे पहले तो भाई जब वो होता है ना कि आदमी किस्मत खराब हो तो ऊँट पे बैठा हुआ भी कुत्ता काट लेता है, ये बिल्कुल उसका प्राइम एग्जाम्पल था। लग नहीं रहा था कि सिटी यहाँ पर nottingham forest के अगेंस्ट बॉटल करी थी, बट अगेन अनप्रेडिक्टेबिलिटी प्रिवेल्स। लेकिन एक चीज जो मेरे को लग रही है ना, देखो खैर पेप गार्डियोला तो खुद ही सब बता देता है कि मैं अगर जीत जाता हूँ तो मेरे को जीनियस कहते हैं और अगर मैं हार जाता हूँ तो मेरे को ओवर थिंकिंग कहते हैं। लेकिन स्टिल दो तीन पॉइंट्स में अगर की निकालूं इस, इस मैच में से, सबसे पहले तो भाई आप अफोर्ड नहीं कर सकते। कंसिस्टेंसी एक चीज़ ऐसी रही है जो कि Manchester city में शायद से मेरे को लगता है कि आज तक मैंने इतना ज़्यादा बार नहीं कहा, लेकिन इस सीज़न कंसिस्टेंसी बहुत बड़ी प्रॉब्लम रही है। हालैंड गोल मार देता है तो ठीक रहता है, हालैंड गोल नहीं मारता तो ये स्ट्रगल करते हैं, ये मैंने नोटिस किया है इनके गोल कंट्रीब्यूशन में। लेकिन एक चीज़ मैंने और नोटिस किया कि भाई केडीबी की परफॉर्मेंस भी थोड़ी थोड़ी डाउन स्लाइड पे ही है इस समय। अगर one of the best player अगर मैं इस मिडफील्ड में से निकाल दूं तो वो गुंडोगान होगा और कोई नहीं। बाकी ओवरऑल अगर हालैंड जिस तरीके से मिस कर रहा है तो अगर वो मिस करने लग गया तो वो जिताएगा कौन? तो Manchester city के लिए यार ये बहुत बड़ा पॉइंट था। और देखो यार मैंने मेजोरिटी ऑफ द गेम ज़्यादा नहीं देखा था क्योंकि मैं उस टाइम Chelsea का देख रहा था, तो मैं इतना ज़्यादा उस पर कमेंट नहीं कर पाऊंगा। लेकिन जब मैंने इसके बारे में पढ़ा तो भाई यही था कि यहाँ पर सिटी का जो ओवरऑल डोमिनेशन था वो उसको कन्वर्ट नहीं कर पाया, और ऐसे में यहाँ पर nottingham forest जब एक चांस मिला तो उन्होंने यहाँ पर इस चीज़ को बरी कर दिया और लाइक बहुत इजीली कट गई। मतलब मैं देख रहा था गोल तो ट्रांजिशन में इतनी इजीली कट गई, एंड इट वाज जस्ट वो होता है ना कि जैसे एस्टन विला ने भी आर्सेनल के आगे जो दो गोल मारे थे उसमें जो उन्होंने एमरी वाला मास्टर क्लास दिखा दिया, फिर उसके बाद वो बैठ गए जाके, तो यही nottingham forest का था।
हालांकि केलो नावास के इतने अच्छे अच्छे सेव आए, हेडर्स की मैं बात करूं, I think आयमरिक लपोर्त का हेडर था, उसके बाद काफ़ी ज़्यादा हेडर्स थे, तो वो मेरे को लगता है कि हाँ ठीक है, वहाँ पर काफ़ी क्लिनिकल था। उसके साथ फिल फोडन ने पास नहीं दिया हालैंड को, जो बिल्कुल ही सिंपल गोल हो सकता था, वो भी अगेन आप अपने ही चांसेस क्रिएट करके उसको बरी नहीं कर पा रहे तो फिर आप हारना डिजर्व करते हो। और वापस से यहाँ पर I think पाँच पॉइंट की लीड मेंटेन कर सकती है आर्सेनल अगर अपना आने वाला मैच जीत जाए। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी Liverpool और Chelsea की। भाई Liverpool की जहां मजाक उड़ा रहे थे, Liverpool कहीं ना कहीं सीजन टर्न अराउंड में आ सकती है। छः पॉइंट का फासला है सिर्फ, अगर वो अपने छः पॉइंट का फासला है उनमें और चैंपियन लीग क्वालिफिकेशन में, तुम समझ रहे हो कितनी बड़ी अचीवमेंट होगी जर्गन क्लॉप के लिए। मतलब ऐसा कुछ भी नहीं है जो Liverpool ने करा है, भाई मिडफील्ड तो लेके नहीं आए हो, तो ऐसे में जर्गन क्लॉप का इन हाउस सॉल्यूशन ढूंढना इससे बेहतरीन चीज़ कुछ नहीं हो सकती। मैं उस प्लेयर का नाम भूल गया यार मैं, लेकिन जो फबीनियो के साथ खेल रहा है, नंबर सिक्स जो खेल रहा है इस समय Liverpool में, he is really good. Newcastle की यार, न्यूकासल के साथ बहुत बुरा हुआ यार, मतलब पहले पच्चीस तीस मिनट में दो गोल खा लिए, निक पोप आ बाहर आके लिपटा पड़ा है उससे, ऐसे इमरान हाशमी लिपटा लिपटा पड़ा रहता है हीरोइन से, तो वो मेरे को लगता है कि वहां पर तरस आ गया था मेरे को न्यूकासल को देख के, जबकि न्यूकासल अच्छा खेल रही थी। न्यूकासल अगर एलन सेंट मैक्सिमिन की बात करें, एल्मिरॉन की बात करें, they were actually dominating the possession और Liverpool को काफी ज्यादा प्रेशर। पता है एवर्टन वाला वाइब आ रहा था मेरे को, क्योंकि एवर्टन भी टारकाउस्की के हेडर से पहले एवर्टन भी थोड़ा थोड़ा ठीक खेल रही थी, लेकिन उसके बाद Liverpool का एक ऐसा लीथल काउंटर अटैक आता है, तोड़ दिया। और आप देखो अगर मर्सीसाइड डर्बी की बात करें या न्यूकासल वाले क्लैश की बात करें, एक चीज कांस्टेंट है, डार्विन नूनेस। भाई डार्विन नूनेस को लेके मैंने हमेशा से एक चीज कही है, बंदा हरकत करता है, बंदा हरकत, जो देखो जो हरकत करता है वो बरकत भी, जो जो क्रिएट करेगा, जो शॉट्स लेगा वो बरी भी करेगा। Liverpool के शॉट्स ले, मैंने हमेशा Liverpool को लेके एक चीज़ कहा है कि अगर क्लॉप एक्चुअली में इस कन्वर्जन रेट को सही कर देना तो इससे बेहतरीन चीज़ और कुछ नहीं हो सकती, और हमको वो ही देखने को मिल रहा है। डार्विन नूनेस अपने चांसेस को बरी कर रहा है। गोटी गाकपो की बात करें तो वो भाई अब तरीके से खेल रहा है, ट्रेंट आर्नोल्ड की क्रिएटिविटी का फायदा उठाया पा रहा है। आप मिडफील्ड देखो अभी भी एक्सपोज होती है, सही बताऊं तो newcastle united टेन मैन के साथ भी काफ़ी सही से क्रिएट कर पा रही थी और कुछ कुछ चांसेस में वो कर भी देते, लेकिन ऑफकोर्स जब आप दस मैन के साथ हो Liverpool सामने तो आप ज़्यादा चांसेस नहीं ले सकते। लेकिन मोहम्मद सालाह को और इंक्लूड किया जा रहा है, फ्रंट थ्री को नैरो किया जा रहा है, लेकिन डार्विन नूनेस के जो एक्सपोजिंग रन है ना, ये तो सेक देंगे Real Madrid को, है ना, not kidding, बात करेंगे। लेकिन अगर Chelsea की बात करें, इसका मैंने पूरा गेम देखा है, पथेटिक, स्टिल दो तीन पॉजिटिव है। सबसे बड़ा सवाल यही आता है या ग्राहम पॉटर को सैक कर देना चाहिए या नहीं कर देना चाहिए। देखो मेरे को नहीं लगता ग्राहम पॉटर सैक होगा, और इसके पीछे रीजन ये नहीं है कि मैं बहुत बिलीव करता हूँ ग्राहम पॉटर में, तुमको पता है मैं बस ग्राहम पॉटर का फैन नहीं हूँ, मेरे को ये लगता है कि टुकल को ही सैक करना at the end of the day आपकी गल, गलती थी, लेकिन that's between that's not between manager and players, that's not between managers and fans, it was between manager and owners.
तो ईगोस की बात आ गई थी और यहाँ पर भी ईगोस की ही बात है। It's not between Graham Potter and players, it's not between Graham Potter and fans, it's between Graham Potter and owners. Owners ने इतना खर्चा किया है तो वो कैसे कैसे सैक कर सकते हैं इसको at least end of the season. क्योंकि जब ये बात, क्योंकि एंड ऑफ द सीजन तक ये हो गया ना कि हाँ ओनर्स ने बहुत टाइम दिया, ओनर्स ने इस फिलोसफी में बहुत माना, लेकिन नहीं, लेकिन अब अगर ओनर्स सैक कर देंगे ना तो फिर इनका बहुत भाजी पाला हो जाएगा। तब सबको समझ में आ जाएगा कि इन ओनर्स को कुछ नहीं पता, इनको सिर्फ पैसा खर्च करना आता है, इनमें चूते में दिमाग नहीं है। लेकिन ये ईगो वाली बात होगी ना कि हाँ ठीक है। और मेरे को लगता है कि यार आप, आप at the end of the season तक टाइम दे के ही देख दो। यस, पंद्रह गेम्स में आप दो गेम जितवा रहे हो और वो भी इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है कि आपकी टीम कैसा खेल रही है, जो कि बेकार खेल रही है कलेक्टिवली। दो तीन मेरे को अच्छे प्लेयर लगे, फोफाना मेरे को वो गुड अगेन भाई अगर एस्पिलिक्वेटा की बात करें तो मतलब आई होप कि भाई वो जल्दी से जल्दी वापस से रिकवर करें। इसी के साथ अगर मैं यहाँ पर जाओ जाओ फिलिक्स की बात करूँ तो एब्सोल्युटली अमेजिंग भाई, वो बंदा खेल रहा है। अगर खराब टीम में से भी कोई बहुत बढ़िया खेलता है ना तो उसका तो लेवल बहुत ही ऊपर है। मुद्रिक की मैं बात करूँ, रॉ है, लेकिन ये करेगा भाई, ये Chelsea को ये Chelsea को फोड़ेगा Chelsea के साथ, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। मैंने तुमको पहले भी कहा है ग्राहम पॉटर काफ़ी प्रैग्मेटिक मैनेजर है। ग्राहम पॉटर इतना हलचल करेगा, इतना इतना रोटेट, इतना इतना रोटेट, इतना वॉलेटिलिटी, इतना वर्सेटाइल रहेगा कि Chelsea अपना ब्रांड ऑफ फुटबॉल ही नहीं रख पाएगी। बल्कि Chelsea का आप एक चीज़ देखो कि पिछले कुछ टाइम में Chelsea का हमेशा से एक डिफाइंड ब्रांड ऑफ फुटबॉल रहा है, एक सेट ऑफ पैटर्न के साथ वो खेले हैं, इतना खराब नहीं खेले हैं। पिछले, मैं एक स्टैट पढ़ रहा था, पिछले छह गेम्स में उन्होंने तीन क्लीन शीट रखी है, तो मतलब उन्होंने कोई गोल नहीं खाया एक्चुअली में तीन यहाँ पर उन्होंने गोल खाए हैं। तो या तो गोल करेंगे भी नहीं और गोल ज़्यादा खाएंगे भी नहीं, इतना वैसा गेम होता है। बल्कि अगर मैं कल की बात बताऊँ ना तो Chelsea ने बहुत चांसेस क्रिएट करे बट कन्वर्ट नहीं कर रहे, चांसेस थर्ड क्लास हो रहे हैं, मतलब चांसेस भी ऐसे क्रिएट कर रहे हैं जिसका एक्सजी यानी कि उससे गोल एक्सपेक्ट करना भी जीरो पॉइंट वन जीरो के बराबर है। तो जीरो पॉइंट नाइन जीरो का जो डेफिशिएंसी आ रहा है उसको कौन पूरा करेगा? अगर आपके पास जाओ फिलिक्स, काय हैवर्ट्स, स्टर्लिंग, मुद्रिक, अगर हम यहाँ पर फुफाना की बात करें, इन जैसे प्लेयर्स की अगर मैं बात करता हूँ तो अगर आप इनसे भी चांसेस नहीं क्रिएट कर पा रहे तो कैसे होगा? मैं अभी भी यहाँ पर थोड़ा सा ग्राहम पॉटर के साइड ले लूँगा कि ठीक है, आपको अभी भी ये टाइम चाहिए अपनी टीम को जेलअप करने के लिए, एक साथ खेलने के लिए, बट मेक श्योर भाई ग्राहम पॉटर को अब मेक श्योर करना पड़ेगा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में पॉइंट्स नहीं मिलते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में इतने ताबड़तोड़ गूगल इमेजेस के कोट्स निकाल के आपको कोई पॉइंट्स नहीं देगा। आपकी जॉब बची हुई है, दैट्स बिकॉज कि ओनर्स अपनी ईगो पे ले हुए हैं, आपको कोई, आप पे कोई भरोसा ज़्यादा नहीं कर रहे हैं। However he still can turn it, लेकिन उसको अपसाइड डाउन बदलने के लिए भाई आपको परफेक्ट अपॉर्चुनिटी क्रिएट करनी ही पड़ेगी Chelsea के लिए कि वो जो प्लेयर्स हैं यार वो इंडिविजुअल क्वालिटी पे तो जितवा दे तुमको। भाई एक मिनट, टैक्टिकली फ्लॉड तो यूनाइटेड भी थी, रांगनिक की टैक्टिकली फ्लॉड थी, ओले गुनार सोल्शायर की भी एक टाइम थी, क्रिस्टियानो रोनाल्डो निकाल रहा था ना गेम। अगर मैं बात करूं मार्कस रैशफोर्ड, एडिनसन कवानी सब निकाल रहे थे ना गेम, इंडिविजुअल क्वालिटी पे तो निकाल रहे थे। Chelsea कर सकती है लेकिन उसको करवाना भाई ग्राहम पॉटर को ही पड़ेगा। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी लालिगा की। भाई फाइनली Real Madrid भाई एक घंटा चूतिया खेलने के बाद Real Madrid अच्छा खेल गई।
की पॉइंट्स देखो, सबसे पहले तो मैं बता दूं, चौड़ है, ठीक है, जीत गए अपन और अभी अपन चेस कर रहे हैं बार्सिलोना को, थोड़ा प्रेशर में डाल रहे हैं जब बार्सिलोना आज अपना मैच खेलेगी। लेकिन भाई हमें कोई भी भून देगा, मैं तुम्हें लेजिट बता रहा हूँ, हमें कोई भी भून देगा भाई। इस Real Madrid को कोई भी एक ऐसी टीम जो कि आप इफेक्टिवली प्रेस कर सकती है, हमारे मिड ब्लॉक को तोड़ सकती है, वेरिएशन ला सकती है और यहाँ पर इफेक्टिवली चांस क्रिएट करके उसको बरी कर सकती है, वो हमको तोड़ देगी भाई। और Liverpool सारे चेक, सारे बॉक्सेस को टिक करती है और जिस परफॉर्मेंस में Liverpool है हमको चने की तरह भून देगी और हम कुछ कर, कर भी नहीं सकते। मतलब हमारा गेम इतना ज़्यादा प्रिडिक्टेबल है, इतना ज़्यादा फ्लैट है और सबको पता है क्या होगा। देखो रॉड्रिगो की बात है तो रॉड्रिगो विनीसियस एक साथ खेलते हैं, ठीक है, विनीसियस ही हमारा एकलौता आउटलेट है, मतलब राइट से तो हम अटैक करना ही नहीं चाहते। बट बेंजेमा, बारसा भी तो खेलती है फोर मैन मिडफील्ड के साथ, गावी भी रहता है लेफ्ट विंग पे, बट आप देखो कि उनका जो एक्टिव पार्टिसिपेशन होता है कितना ज्यादा होता है। मैं ये नहीं कह रहा कि वालवर्दे खराब परफॉर्मेंस है, बल्कि मैं ये कह रहा हूँ कि एक्चुअली में आप उस तरफ से क्रिएट करने की भी कोशिश नहीं कर रहे, उस तरफ से बिल्कुल ब्लैंक है। जब आपका एक साइड इतना ब्लैंक है, इतना खाली, इतना इनएक्टिव है, तो दूसरे में भी विनीसियस कितनी बार कुछ कर सकता है। फिर अब जब विनीसियस की बारी आती है तो इसके दो एस्पेक्ट हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। अगर मैं विनीसियस की बात करूं तो देखो यार, विनीसियस, चाहे मैं साठ मिनट में कहूँ कि madrid बेकार खेल रही थी, but Vinicius was trying. Vinicius penetrate करता है और भाई विनीसियस जैसा रन एक्चुअली में हर टीम को थोड़ा अपने कायदे में रखता है, अपनी औकात में रहने के लिए कहता है कि देखो कायदे से रहो, एक आधा रन निकल गया तो फर्नांडिना वाला काम हो जाएगा सिटी के साथ। और वो विनीसियस करने की क्षमता भी रखता है, करता भी है और उसकी वजह से Real Madrid को फायदा भी मिलता है। नेगेटिव एस्पेक्ट, विनीसियस जूनियर का सबसे बड़ा जो कौन है ना वो है उसका कॉम्प्लिकेटेड फुटबॉल। भाई वो कभी कभार फुटबॉल को बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड करता है। सिंपल रन, सिंपल पोजीशन। जैसे अगर हम वालवर्दे वाले असिस्ट की बात करें, इस पे वालवर्दे ने गोल मारा, बहुत सही था, क्योंकि आप उसको अगर स्लो मोशन में वापस से रिप्ले देखोगे ना, आप देखोगे विनीसियस ने वो रन बहुत ही कम समय में पकड़ लिया था और ये बहुत बड़ी चीज है। आपको भाई you are not even attacking the box, भाई तेरे बॉक्स में एक प्लेयर नहीं है Real Madrid के, तो आप क्रॉस किसको डालोगे, आप किसको डालोगे, किसको टारगेट कर रहे हो? सारे के सारे अगर पेनल्टी बॉक्स से बाहर खड़े हैं तो क्या कर रहे हो वहां? है पोशंपा, भाई पोशंपा खेल रहे हो। Real Madrid की बैकलाइन की मैं बात करूं तो ईडर मिलिटाओ के अलावा मेरे को कोई भी रॉक सॉलिड नहीं लगता। और ईडर मिलिटाओ को आप अगर एक बार डिफेंस लाइन से निकाल दोगे तो इस डिफेंस लाइन का तो भूत उतार दोगे आप। रूडिगर भी मेरे को पिछले कुछ गेम में सही लगा है, लेकिन रूडिगर और Alaba is not the combination जो कि आप Liverpool के अगेंस्ट खेल सकते हो। Liverpool की साइड जो कि इतना ज़्यादा रोटेट करेगी, उसमें ट्रेंट की क्रिएटिविटी आएगी, डार्विन नूनेस के रन निकलेंगे, कोडी गाक्पो ड्रॉप डीप करेगा और Real Madrid बाहर जाएगी। ये मेरे को लग रहा है प्लान है चैंपियन लीग में हमारा। हम कुछ नहीं कर सकते because we are playing bad. इसलिए मैं कह रहा हूं तीन पॉइंट मिल गए, लेकिन बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटिंग है हमारा गेम प्ले।